जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जानेंगे कि जैसे कि किसी ने कमेंट किया था कि pitro ki sadhna kaise ki jaati hai, क्या विधि विधान होता है, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। और अगर आपके मन में भी है pitro ki sadhna करने का विचार तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज्ञानवर्धक होने वाली है। अंत तक बने रहिए तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुँच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और आपके पितृदेव की कृपा भी आपके परिवार पर बनी रहे और मेरी माँ जगत जननी माँ अंबिके की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। pitro ki sadhna, pitro ki kripa, ये सभी की सभी जो बातें हैं, अगर आप जो व्यक्ति इन चीज़ों में विश्वास रखता है वही व्यक्ति इन चीज़ों को समझ भी सकता है, क्योंकि इन बातों को कई व्यक्ति ऐसे सोचते हैं कि क्या पितरों की भी कोई साधना होती है? होती है, पितरों की कृपा भी होती है, पितरों की साधना भी होती है। अगर पितर कृपा नहीं कर रहे तो उनको कृपा लायक भी बनाया जाता है, वो भी एक साधना तुल्य होता है। क्या करना है आपने, अगर आपको परेशान हो, पितरों की समस्या है, आप नहीं जानते कि पितरों की, सबसे पहले पितरों का शुद्धिकरण कीजिए। पितरों का शुद्धिकरण कीजिए, किसी ब्राह्मण से सबसे पहले पितरों का तर्पण करवाइए। सबसे पहले आप पितरों का तर्पण करवाकर अपने सभी के सभी कुल के अपराधों का क्षमा याचना कीजिए। जिन आपके पितरों के द्वारा अगर कोई अपराध हुआ हो या कोई ऐसे आपके पिताजी के द्वारा, आपके दादाजी के द्वारा, उसके परदादाजी के द्वारा अगर कोई अपराध हुआ हो तो उनका तर्पण करते वक्त आप क्षमा याचना कीजिए। pitro ki sadhna में पत्नी का बैठना भी बहुत जरूरी है। अगर आप सोचते हो कि pitro ki sadhna, लेकिन क-, अगर कोई पुरुष कर रहा है तो पत्नी संग में तर्पण में जरूर बैठे, लास्ट के उद्यापन में पूर्ण रूप से बैठे, लास्ट में पूर्ति में पूर्ण रूप से बैठे, तो ये जरूरी है। अब क्या होता है कि देखो पितरों, पितर क्या है, कौन है, इस पर हमने पहले वीडियो बना रखी है, इस पर हम जिक्र नहीं कर रहे, लेकिन पितरों की साधना करनी क्यों जरूरी भी होती है ये भी मैं आपको आज बताता हूं। जैसा कि आपको पता है कि हम सप्त ऋषियों की संतान हैं, जिसको अपना गोत्र नहीं पता होता तो सप्त ऋषियों के नाम भी ले सकते हैं, जैसे कि कश्यप, भृगु, तो इस प्रकार से जो सप्त ऋषि अत्रि, तो इस प्रकार से जो ये ऋषि हैं तो इन, इनके गोत्र ले लेंगे तो इनमें से एक गोत्र से हम भी उत्पन्न हुए हैं। तो वही बात होती है कि ऐसे ही हमारे खानदान के अंदर कोई ना कोई ऐसी देव शक्ति जरूर होगी। अगर भगवान राम के कुल को देखा जाए तो इक्ष्वाकु वंश से थे, उनके कुल के अंदर रघुनंदन भी आए, उनके कुल के अंदर भगीरथ भी आए, तो उनके कुल में प्रभु श्री राम सूर्यवंशी थे, राजा दशरथ थे। तो ऐसे ऐसे जो महान पुरुष थे तो उनके कुल के अंदर थे। आपके कुल में भी ऐसी दिव्य कृपाएं जरूर होंगी। अगर परिवार के अंदर किसी ऐसे व्यक्ति ने महादेव की साधना कर रखी है या महादेव की पूजा याचना कर कर उन्हें रिझा रखा है, या वो और किसी दोष या आ, किसी कारणवश आपके परिवार के कारण वो दोष उत्पन्न हुआ हुआ है, तो <clears throat> पितरों की साधना करने का जो निर्णय है आपका वो एकदम शुभ है। क्यों? क्योंकि आप अपने कोई परिवार में अगर कोई गलत कार्य किसी भी व्यक्ति के कारण हुआ हुआ है तो आप उस अभिशाप को धोना चाहते हो, आप उस पाप को धोना चाहते हो। अगर क्या पता कई बार व्यक्ति के साथ ऐसा होता है कि वो कितना भी संघर्ष करता है लेकिन उसके परिवार संघर्ष करने के बावजूद भी वो तरक्की नहीं कर पाता। कई बार क्या पता कुलदेवी की दिक्कत है या पितरों की दिक्कत है, या खानदान में ही कुछ ऐसा कार्य हुआ हुआ है जिसके कारण मन की आत्मा जो है वो बेचैन है। चाहे धन दौलत भी पास में आ रही है लेकिन कहीं ना कहीं फिर भी मन जो है उचाट है। तो ऐसे व्यक्ति को अगर परिवार को तारने के लिए आप ऐसा कार्य कर रहा है तो बहुत ही ज्यादा उचित है। पितरों की साधना करने के लिए कोई ज्यादा बड़ी सामग्रियों की आवश्यकता नहीं पड़ती, सिर्फ नियम और शिष्टाचार की। सबसे पहले अपने आप को अंदर से जागृत करना पड़ता है, आस्था प्रकट करनी पड़ती है भगवान विष्णु के प्रति, शंकर भगवान के प्रति। और आपके अंदर जब ये आस्था अपने आप ही उत्पन्न होगी तो उसके दौरान अपने आप ही आपके ऊपर पितरों की कृपा होगी। क्या करना क्या है हमने, किसी एक अमावस्या से आप पितरों की साधना को शुरुआती तौर दे सकते हो। और वहीं से क्या करना है, सबसे पहले आपने जिस भी आप अगर भगवान श्री राम को मानते हो या हनुमान जी को मानते हो, अपने इष्ट देव और प्रभु श्री राम या राम दरबार को ही आप रख लीजिए। राम दरबार को अगर आप रख लेते हो, राम दरबार को आपने रख दिया और एक वाइट कपड़े के आसन पर और तिल, जो सफेद तिल होते हैं, उनका स्वास्तिक बनाना है आपने सफेद तिल का।
पितरों की जो ये साधना है, ये आप इस प्रकार से स्टार्ट करना कि आप 41 दिन की ये साधना हो, किसी भी अमावस्या से इस साधना की शुरुआत करना, अमावस्या से शुरुआत हो जाए एंड इकतालीसवें दिन कभी भी हो। इस दौरान क्या कर सकते हो आप, इस दौरान आपने सबसे पहली बात रुद्राक्ष की माला, रुद्राक्ष या तुलसी की माला इसमें ले सकते हो आप। जो साधना का स्थान है वो पूर्व की तरफ होना चाहिए, क्योंकि पूर्व की तरफ ही जो पितरों का स्थान माना जाता है, पूर्व की तरफ होना चाहिए। आप जब भी साधना में, साधना के समय पर आप बैठे तो आप सफेद वस्त्र धारण कर कर आपको बैठना है। सफेद ही आपका आसन होना चाहिए, उस पर सफेद कपड़ा होना चाहिए। और उसी दौरान क्या करना है आपने, आपने जो तिलक लगाना है पीले रंग का, पीले रंग का गोपी चंदन का आप तिलक लगा सकते हो। और उस दौरान एक जल का लोटा और उसमें कम से कम 21 इलायची और थोड़े से तिल आपने जल के लोटे में डालने हैं। और डालने के दौरान आपने करना क्या है, आपने एक मंत्र की साधना करनी है और थोड़ी सी दुर्वा, दुर्वा होती है जो घास होती है, उन्हें प्रभु श्री राम के श्री चरणों में अर्पण करना है। और जब भी कोई साधना भगवान के प्रति की जाती है उसमें शिष्टाचार होना बहुत जरूरी है, नियम बहुत जरूरी है। आप अपने देव पितरों का आह्वान कर रहे हो, सबसे पहले दुर्वा लगाकर दुर्वा पे आपने स्थान देना है। एक दुर्वा प्रभु श्री राम के चरणों में और एक दुर्वा थोड़ा सा आपने सफेद वस्त्र के ऊपर रख देनी है। स्व जहां स्वास्तिक बनाया है वहां जल का लोटा रखना है, उस जल के लोटे के ऊपर एक चावल की कटोरी भरकर रखनी है आपने, और उसी के अंदर भी थोड़ी सी दुर्वा रखनी है। और पितृ का आह्वान करना है कि हे प्रभु, और एक अर्जी, क्योंकि जो भी हम कार्य करते हैं, कहते कि पवन पुत्र तुम पवन समाना, बुद्धि विवेक विज्ञान निदाना। वायुदेव के पुत्र है हनुमान जी, और उनका आह्वान करना बहुत जरूरी है। अपने इष्ट का आह्वान कीजिए और बालाजी महाराज का आह्वान कीजिए। एक अर्जी लीजिए आप तीन सौ इक्यासी रुपए की, उस अर्जी के ऊपर एक कलावा लीजिए, कलावे में तीन गांठें आप मार दीजिए। तीन गांठें मारने के बाद वो भी प्रभु श्री राम के चरणों में अर्पण करनी है कि मैं इस अर्जी के माध्यम से श्री पवन पुत्र हनुमान से इस प्रकार की विनती करता हूं कि मैं अपने पितरों का आह्वान कर रहा हूं। आप पितरों का आह्वान कीजिए। आह्वान करने के दौरान और कहिए कि यहाँ आकर स्थान ग्रहण कीजिए, जो भी मेरे पितृलोक से स्वर्ग में जो भी मेरे देव पितर हैं, मैं अपने देव पितरों का आह्वान करता हूं। अगर मेरे परिवार के अंदर कोई प्रेत पितर भी है या कोई ऐसा है तो देव पितर आए और हमारी हेल्प करें ताकि हम अपने परिवार के पितरों को तारण करवा सकें। गंगा जल जो है आपने लोटे के अंदर डालना जरूरी है। अब प्रार्थना करने में बहुत बड़ी शक्ति होती है। इस प्रकार की प्रार्थना करी, श्री गणेश जी महाराज का एक माला करने, ओम गण गण गणपताय नमः, एक माला कीजिए, क्योंकि कोई भी साधना पूजा याचना गणेश जी के बगैर संभव नहीं है। अपने इष्ट देव अपने गुरुदेव का आराधना कीजिए। उसके दौरान आपने माला जपनी है, ओम पितृदेवाय नमः, ओम पितृदेवाय नमः, ओम पितृदेवाय नमः। ये आपका समर्थ है कि रोज आप कितनी मालाएं कर रहे हो, ग्यारह मालाएं कर रहे हो, इक्कीस मालाएं कर रहे हो, या सौ मालाएं कर रहे हो, या एक सौ आठ मालाएं कर रहे हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जितनी ज्यादा होंगी उतना ज्यादा प्रयास होगा। इकतालीस दिनों के अंदर आपने गऊ को हरा चारा जरूर डालना है। दो या तीन दिन के बाद आपने गऊ को हरा चारा जरूर डालना है अपने पितरों के नाम का। साधना के समय आप टाइट वस्त्रों का सेवन नहीं करोगे, ब्रह्मचार्य का पालन करोगे और किसी से फालतू बात नहीं करोगे, कम बोलोगे, कम और हाँ, ये लगा लो कि ज्यादा मान लो और तामसिक भोजन से आप दूर रहोगे, सात्विक भोजन का आहार ग्रहण करोगे और दूध का सेवन जरूर करोगे। उस दौरान आपने एक काम और करना है, रोज जो भोग लगेगा, जो ग्यारह इलायची मैंने आपको बताया है जल के लोटे में, उन इलायचियों को निकालने के बाद जब जो जल है वो आपने सूर्य देव को देना है सुबह या सुबह शाम, जब भी आप साधना कर रहे हो, जैसे जल भरते रहो, और ग्यारह इलायचियां जो आपने पीस कर खीर में डालनी है, जो भोग लगाओगे आप, और खीर में लगाने के बाद उस खीर का आपने प्रभु श्री राम के चरणों में अर्पण करना है और भोग लगाना है और प्रार्थना करनी है कि मेरे पितरों को मैं कृपा चाहता हूं अपने पितरों की, तो मेरे ऊपर ऐसी कृपा प्रदान कीजिए। इस प्रकार की की भी साधना आपको कोई नुकसान नहीं देगी। ये प्योर सात्विक साधना है, किसी भी प्रकार का इसमें कोई त्रुटि ना कीजिए। त्रुटि होती है जैसे कि कोई नियम आप तोड़ते हो या कोई पराई स्त्री गमन करते हो या गलत गालियां देते हो, इस प्रकार का, क्योंकि जब भी कोई साधना चलती है याद रखना संघर्ष बहुत होता है और इच्छाएं बहुत प्रकट होती हैं, पग पग पर परीक्षाएं भी उत्पन्न होती हैं। मैंने अपनी वीडियो के अंदर बहुत सी परीक्षाओं के बारे में भी बता रखा है कि हनुमान जी किस प्रकार से परीक्षा लेते हैं, कोई भी देवता किस प्रकार से परीक्षा लेता है, तो उन्हें भी आप भली भांति देखोगे तो उनसे परिचित हो जाओगे। तो उसी दौरान आपने क्या करना है, जब यह साधना, और जब भी आप साधना करोगे रुद्राक्ष की माला लोगे, वो आपकी गौमुखी के अंदर ही होनी चाहिए। माला को आपने बाहर नहीं निकालना गौमुखी से, और, और साधना के दौरान वहीं चौकी पर ही आपने माला को रखना है, धारण करके नहीं रखना है। मान लो बिल्कुल आपको सात्विक आहार, बिल्कुल हल्का भोजन, बिल्कुल मान लो अपने जीवन को बिल्कुल सिंपल बना देना है इन इकतालीस दिनों के अंदर।
नियम से।
यकीन मानिए आपके परिवार के ऊपर अगर कोई देव पितरों की कृपा होगी और हंड्रेड वन परसेंट आपके ऊपर वो कृपा आएगी। और अगर नहीं भी होगी कोई देव के पितरों की कृपा, तब भी परमात्मा की कृपा के माध्यम से आपके ऊपर पितरों की कृपा प्राप्त होगी। अगर आपका कोई पितर सर्प योनि में गया हुआ होगा या चंडाल योनि में होगा या फिर प्रेत या पिशाच योनि में होगा तो उनसे मुक्त जरूर होगा। आपकी की भी भगवान के प्रति और पितरों के प्रति ये साधना व्यर्थ नहीं जा सकती। आप सच्चे मन से साधना को कीजिए। और मैं बाबा की ये प्रार्थना करता हूँ, जो भी व्यक्ति इस वीडियो को देखकर साधना करेगा, हे श्री बालाजी महाराज, उनकी साधना परिपूर्ण हो। और ये साधना करने से पहले उद्देश्य को निश्चित करना जरूरी होता है। अगर आप इस उद्देश्य को ये कहो, कहकर निश्चित करोगे कि मैं ये जो साधना कर रहा हूं अपने पितरों की कृपा प्राप्त कर रहा हूं, ये खुद के निजी स्वार्थ हेतु नहीं कर रहा, मैं धर्म के कार्य के लिए इस साधना और इस कृपा को प्राप्त करना चाहता हूं, ताकि मैं भी अपने कुल का तर्पण कर सकूं और कुल को तरा सकूं। जिस प्रकार से भगीरथ जी ने इस अपने कुल को तारा है, तो उसी प्रकार से मैं भी अपने कुल को तार सकूं। और जिस दिन आप ये मालाएं जितनी भी करते हो उसका दशांश पितृ havan जरूर कीजिए। दशांश पितृ havan के ऊपर अगर आप वीडियो चाहते हो तो कमेंट में बहुत लिखना कि हमें दशांश पितृ havan का आप वीडियो जरूर बनाएं। हम नेक्स्ट पार्ट में इसकी वीडियो जरूर बनाएंगे।
और इसमें कुछ मतलब दान पुण्य तो नहीं निकालना है?
अभी दान नहीं करना, जब एक जिस ये दान जो गऊ का मैंने आपको बताया है वही गऊ ग्रास ही, अगर सुबह रोटी जो है वो गऊ की निकालनी है आपने, जरूर निकालनी है और उसको दे के आना है, फिर आपने सेवन करना है भोजन का। ये आपने बहुत अच्छी बात करी कि यहाँ भी फिर भोजन का सेवन करना है। और जो चारा है अगर आप लगातार निकाल सकते हो तो ये भी बहुत उचित है। अगर लगातार आप चारा निकाल सकते हो, अगर नहीं निकाल सकते तो एक हफ्ता छोड़कर जैसा भी आपकी श्रद्धा है उसी प्रकार से आप हरा चारा दीजिए। हो सके तो जब आपकी साधना पूर्ण हो जाए तो एक सवा मणि का दान भी माँ गऊ के नाम से आप निकाल दीजिए। और सवा मणि दल, दलिए का दान या गुड़ का दान या बेली गुड़ की, ये भी आप दान दो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो बोलिए जय माता की, जय सीताराम।